हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Technical Hindi Guruji. फ्रेंड्स, ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए होने वाली है और जैसा कि आप सभी को पता है कि MOP-UP round counselling के रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुके हैं। इसकी जो काउंसलिंग प्रक्रिया है वो शुरू हो गई है। छात्र अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, चॉइस फिलिंग कर सकते हैं, लेकिन छात्रों के माइंड में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन घूम रहे हैं और मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट्स कर रहे हैं, क्या सर हम MOP-UP राउंड के लिए ELIGIBLE हैं या फिर नहीं हैं, हमने फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट किया, सेकंड में भी किया, क्या हमको कॉलेज मिला या फिर नहीं मिला होगा, तो क्या हम इसके लिए ELIGIBLE हैं या नहीं हैं, क्या हमें रजिस्ट्रेशन द्वारा करना होगा या सिक्योरिटी भी हमको द्वारा देनी होगी। तो ऐसे बहुत से क्वेश्चन हैं जो छात्रों के माइंड में चल रहे हैं, ठीक है। इसके बाद मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, क्योंकि बाद में आप स्किप कर देते हैं फिर आपको दिक्कत होती है। देखिएगा, वीडियो को स्किप करने का मतलब है आप अपनी जो दो मिनट का आप समय, चार मिनट का समय इस वीडियो को दे रहे हैं, बाद में आप मुझे क्वेश्चन करते हैं कि सर ऐसी प्रॉब्लम है बता दीजिए। तो देखिए भाई, मैं आपको बता दूं कि दस हज़ार पूरे दिन में कम से कम दस हज़ार कमेंट्स मेरे पास आता है और हर कमेंट्स का मैं रिप्लाई नहीं कर पाता हूं। अब आप खुद सोच सकते हैं दस हज़ार कमेंट्स के कितने रिप्लाई मैं करूं। हालांकि क्यू एन ए की भी वीडियो में लेकर आता हूं और क्यू एन ए की वीडियो में इतने कमेंट्स कहां तक मैं पिकअप कर, पिकअप करूँगा। तो जहाँ तक संभव रहता है मैं छात्रों को रिप्लाई करता हूँ और जहाँ तक संभव रहते हैं मैं क्यू एन ए की वीडियो में छात्रों के क्वेश्चन के रिप्लाई भी देता हूँ, आंसर उनके देता हूँ। तो देखिए, जो भी वीडियो में लेकर आता हूँ वो वीडियो को ध्यान से देखा करें, जिससे आपको सभी डाउट्स क्लियर होंगे। मैंने आपसे कहा है, आपकी जो आपने मुझ पर भरोसा जताया है मैं आपको उसका भरोसा टूटने नहीं दूंगा। आपके जितने भी क्वेश्चन हैं मैं सभी के रिप्लाई करूंगा, आपको किसी भी परेशानी में नहीं डालूंगा और जो भी आपके डाउट्स रहेंगे वो सभी डाउट्स क्लियर करता रहूँगा। तो वीडियो को अंत तक देखें और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें और इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। तो देखिए फ्रेंड्स, MOP-UP राउंड की काउंसलिंग को लेकर मैं आपको बता दूं कि MOP-UP राउंड की जो काउंसलिंग है वो 10 दिसंबर से स्टार्ट हो चुकी है और ये जो है 14 दिसंबर तक इसके रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग चलने वाले हैं, ठीक है। अब फ्रेंड्स, छात्र कौन-कौन इसके लिए ELIGIBLE रहेगा वो मैं आपको बताता हूँ। ऐसे छात्र जिन्होंने all India quota first round में पार्टिसिपेट किया था, ठीक है, all India quota first round में पार्टिसिपेट उन्होंने किया था और उन छात्रों को सीट अलॉट हो गई थी, ठीक है। ध्यान रहे, ध्यान देना इस वीडियो को, बहुत इंपॉर्टेंट है। All India quota first round में जिन छात्रों को सीट अलॉट हो गई थी और उन्होंने सीट पर एडमिशन भी ले लिया जा करके, तो आप MOP-UP राउंड के लिए ELIGIBLE नहीं रहेंगे। यानी कि सीधा सा मतलब यह है कि आपने all India quota round one हो, चाहे राउंड टू हो, चाहे स्टेट कोटा से आपने काउंसलिंग करवाई हो, उसमें आपको सीट अलॉट हो गई हो ठीक है, चाहे आपने ऑल इंडिया कोटा के थ्रू दोनों राउंडों में सीट मिलने के बाद आपने एडमिशन ले लिया हो या स्टेट कोटा में काउंसलिंग कराने के बाद आपने एडमिशन ले लिया हो, हालाँकि स्टेट कोटा हो चाहे ऑल इंडिया कोटा, किसी में से आपने एक पर एडमिशन ले लिया हो तो आप मोपअप राउंड के लिए ELIGIBLE बिल्कुल भी नहीं है। ध्यान रहे, मोपअप राउंड के आप ELIGIBLE नहीं है। एमसीसी ने साफ बोला है, अगर आप चाहे एम ऑल इंडिया कोटा चाहे स्टेट कोटा के थ्रू अगर आपने एडमिशन ले लिया है तो आप किसी और काउंसलिंग के लिए ELIGIBLE नहीं रहेंगे। जैसे कि मोपअप राउंड है आपका तो उसके लिए ELIGIBLE आप नहीं रहेंगे। अब जैसे कि मान लीजिएगा किसी छात्र ने स्टेट कोटा में अपनी काउंसलिंग करा रहा है, तो किसी को फर्स्ट राउंड में जो है उसको कॉलेज अलॉट हुआ था और उसने एडमिशन ले लिया फर्स्ट राउंड में, तो वो अपनी सेकंड राउंड के लिए ELIGIBLE नहीं रहेगा, ना ही मोपअप राउंड के लिए ELIGIBLE रहेगा, वो किसी काउंसलिंग के लिए ELIGIBLE नहीं रहेगा। ठीक है, तो ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब बात ऐसी है कि जिन छात्रों को राउंड वन में कॉलेज अलॉट हो गया था और सेकंड राउंड वन में कॉलेज अलॉट होने के बाद सेकंड राउंड में उन्होंने जो है यानी कि फर्स्ट राउंड में उनको कॉलेज मिल गया था, ठीक है, सेकंड राउंड में के लिए उन्होंने जब फर्स्ट राउंड में जो कॉलेज मिला वो उन्होंने छात्रों ने एडमिशन तो लिया, लेकिन उन्होंने अपग्रेडिंग में अपनी सीट को डाल दी थी, अपग्रेडिंग में अपनी सीट को डाल दी थी, तो सेकंड राउंड में उनको कोई कॉलेज नहीं मिला, ठीक है, कॉलेज उनको दोबारा चेंज नहीं हुआ तो उन्होंने एडमिशन नहीं लिया होगा, तो वैसे छात्र भी यहाँ पर ELIGIBLE रहेंगे। ठीक है, उसके बाद फर्स्ट राउंड में ऐसे छात्र जिनको कॉलेज मिला और उन्होंने अपग्रेडिंग में अपनी सीट को डाली और सेकंड राउंड में उनको दूसरा कोई कॉलेज मिल गया, तो वो भी छात्र इसके लिए ELIGIBLE रहेंगे। लेकिन ध्यान रहे, अगर आपको सेकंड राउंड में कोई कॉलेज मिला है तो आप मोपअप राउंड के लिए तो ELIGIBLE हैं, सीट छोड़ दी हुई आपने तब, लेकिन आपका जो सिक्योरिटी अमाउंट है सेकंड राउंड का वो आपको वापस नहीं मिलेगा। लेकिन फर्स्ट राउंड में अगर आपने सीट छोड़ी है तो आपको वहाँ पर सिक्योरिटी अमाउंट तो वापस मिल जाएगा, ध्यान रहे, क्योंकि राउंड वन आपका जो होता है वो फ्री एग्जिट होता है, इसमें बिना चार्ज के आप एग्जिट कर सकते हैं। लेकिन स्टेट कोटा हो चाहे all India quota, second round हो तो उसमें आपकी सीट मिलने के बाद अगर आप एडमिशन नहीं लेते हैं तो वहाँ पर आपकी जो सिक्योरिटी अमाउंट होता है वो आपको वापस नहीं दिया जाता है। ठीक है, तो ये आपको क्लियर हो चुका होगा। ठीक है, अगर आपको फर्स्ट राउंड में सीट मिल गई है और आपने अपग्रेडिंग में सीट को डाल दिया है तो आपको सेकंड राउंड में अगर सीट मिली दोबारा से नई तो आपने छोड़ी है सीट तो आप ELIGIBLE हैं, लेकिन आपको सेकंड राउंड की सिक्योरिटी मनी छोड़नी होगी। फर्स्ट राउंड में अगर आपको सीट मिली है, ठीक है, और आपने सीट मिलने के बाद अपग्रेडिंग में डाल दी तो आपको कोई सीट नहीं मिली तो आप इसके लिए ELIGIBLE है मोपअप राउंड के लिए, लेकिन आपकी सीट यहाँ पर सिक्योरिटी अमाउंट वापस हो जाएगा। ठीक है, तो आपको जिन छात्रों ने ऑल इंडिया कोटा में रजिस्ट्रेशन कर दिया है काउंसलिंग के लिए तो वो मोपअप राउंड में अपना रजिस्ट्रेशन ना करें। ठीक है, मोपअप राउंड में वो अपना रजिस्ट्रेशन ना करें। और ऐसे छात्र जिन्होंने ऑल इंडिया कोटा में पार्टिसिपेट किया था लेकिन उनको फर्स्ट और सेकंड राउंड किसी भी राउंड में उनको सीट अलॉट नहीं हुई थी, तो उनको मोपअप राउंड में रजिस्ट्रेशन द्वारा करने की ज़रूरत नहीं है और ना ही उनको कोई फीस देने की ज़रूरत है। जो आपने ऑल इंडिया कोटा में फ़ीस दी थी वही फीस आपकी मोपअप राउंड में काम करेगी। ठीक है, तो ध्यान रहे आपको दोबारा फीस सबमिट नहीं करनी है।
उसके बाद आपको जो भी दिक्कत परेशानी होती तो आप कमेंट में पूछ लीजिएगा। अब फ्रेंड्स बात आती है कि ऐसे छात्र जिन्होंने फर्स्ट राउंड में काउंसलिंग करवाई है, ठीक है, फर्स्ट राउंड में छात्रों ने काउंसलिंग करवा ली है, उनको सीट भी अलॉट हो गई है, उन्होंने एडमिशन भी ले लिया है, तो क्या वो मोपअप के लिए ELIGIBLE हैं या नहीं? तो ऐसे छात्र मोपअप के लिए ELIGIBLE नहीं रहेंगे। हालांकि मैंने आपको भी बताया कि अगर आपने एडमिशन ले लिया है तो आप मोपअप के लिए ELIGIBLE नहीं रहेंगे। उसके बाद यहाँ पर स्टेट के अगर आपने स्टेट कोटा में काउंसलिंग करवाई है, आपको सीट नहीं मिली है या मिली है, छोड़ दी है आपने, तो आपको स्टेट कोटा एक अलग चीज़ है और मोपअप एक अलग चीज़ है। ये आपका एमसीसी कराता है, जिस तरह से ऑल इंडिया कोटा लेवल का होता है ये, ठीक है, लेकिन कराता इससे स्टेट है, तो आप मोपअप में अलग नया रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा आपको। उसके बाद देखिएगा, अगर आपको इस सेकंड राउंड में अगर आपने पार्टिसिपेट किया है तो सेकंड राउंड में आपको सीट मिल गई है, तो क्या आप मोपअप राउंड के लिए ELIGIBLE हैं? हाँ, आप बिल्कुल ELIGIBLE हैं, लेकिन आपको सेकंड राउंड में सीट मिलने के बाद आपने एडमिशन नहीं लिया तो आपको सिक्योरिटी अमाउंट छोड़ना पड़ेगा, आपको वो नहीं दिया जाएगा, ठीक है, लेकिन आप मोपअप के लिए ELIGIBLE हैं। उसके बाद मोपअप सेकंड राउंड में आपको सीट नहीं मिली है तो क्या आप ELIGIBLE हैं मोपअप के लिए? तो हाँ, बिल्कुल आप ELIGIBLE हैं। अगर आपको फर्स्ट सेकंड राउंड में सीट मिल गई थी मोपअप, तो आपने मतलब सीट नहीं मिली थी सेकंड राउंड में, तो आप मोपअप के लिए ELIGIBLE हैं और आपको कोई दूसरा सिक्योरिटी अमाउंट नहीं देना है। जो आपने सेकंड राउंड में दिया था वही इसके लिए ELIGIBLE है, आपको दोबारा नहीं देना पड़ेगा। लेकिन आपको सीट मिल गई थी, आपने छोड़ दी सीट, तो आपको सिक्योरिटी अमाउंट जो है सेकंड राउंड को वो जब्त कर लिया जाएगा। मोपअप राउंड में आपको दोबारा से सिक्योरिटी अमाउंट देना होगा, ठीक है। तो जहाँ तक मैंने आपके सभी क्वेश्चनों के आंसर दे दिए होंगे, और इससे रिलेटेड आपको और कोई क्वेश्चन परेशानी हो तो वो नीचे कमेंट में पूछ लें। और इसके बाद मैं आपको बता दूं कि ऐसे छात्र जिनको ना ही फर्स्ट राउंड में उन्होंने पार्टिसिपेट किया था, ना ही सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट किया था, तो क्या वो मोपअप के लिए ELIGIBLE हैं? हाँ जी, बिल्कुल आप मोपअप राउंड के लिए ELIGIBLE हैं अगर आपने फर्स्ट और सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट नहीं किया है तब। लेकिन आपको मोपअप राउंड में नया रजिस्ट्रेशन करना होगा, सिक्योरिटी फी भी देनी होगी। लेकिन मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि सिक्योरिटी अमाउंट जो आपका होता है, अगर आप मोपअप राउंड में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, अगर मोपअप राउंड में सीट मिलने के बाद आपने सीट पर ज्वाइन नहीं किया तो आपका जो सिक्योरिटी अमाउंट होगा वो आपका जब्त कर लिया जाएगा, वो आपको वापस नहीं दिया जाएगा, क्योंकि ये फ्री एग्जिट नहीं होते हैं, केवल राउंड वन ही फ्री एग्जिट होता है, चाहे स्टेट का हो चाहे ऑल इंडिया कोटा का हो, ठीक है। सेकंड राउंड और आपका मोपअप राउंड, ये दो राउंड ऐसे हैं जिसमें आपको सिक्योरिटी अमाउंट वापस नहीं मिलता है अगर सीट मिल जाती है और आप छोड़ देते हैं तब, ठीक है। और अगर मोपअप राउंड से आपको सीट नहीं मिलती है तो स्ट्रे वैकेंसी राउंड होता है। स्ट्रे वैकेंसी राउंड में आपको सीट आपको जो है स्टेट जो कॉलेज लेवल से करवाई जाती है स्ट्रे वैकेंसी राउंड, उसमें आपको सीट मिलती है तो आप वहाँ एडमिशन ले सकेंगे, ठीक है। तो इसके अलावा कोई और परेशानी दिक्कत हो तो कमेंट में पूछ लें।
और फिलहाल मैंने जहाँ तक है सभी के डाउट क्लियर कर दिए होंगे और कमेंट्स भी मैं आपको पिकअप करता रहता हूँ, बताता रहता हूँ कि कौन-कौन छात्र ELIGIBLE हैं नहीं। और MOP-UP ROUND की जहाँ तक बात है तो MOP-UP ROUND का सीट मैट्रिक्स भी रिलीज हो चुका है। आप चैनल पर जाइएगा, वीडियो को देख लें और किस COLLEGE में कितनी कितनी सीट वैकेंट है किस कैटेगरी के लिए वो मैंने बता दी है, वीडियो मैंने बना दिया है, देख लीजिएगा, पूरी डिटेल में वीडियो मैंने बनाया है, चैनल पर जाकर देख लें। और इसके अलावा कोई भी दिक्कत आपको परेशानी हो तो वो भी आप कमेंट में पूछ लें, मैं जब क्यू एंड ए की वीडियो लेकर आऊँगा तो आपको बता दूंगा और जहाँ तक संभव होगा मैं आपको कमेंट में ही आंसर आपका दे दूंगा।